दोस्तों, आज हम आपके सामने एक ऐसी घटना लेकर आए हैं, जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। यह घटना kolkata की है, जो न केवल एक अपराध की है, बल्कि हमारे कानून, व्यवस्था और प्रशासन की लापरवाही को भी उजागर करती है। इस मामले में गंभीरता इतनी बढ़ गई है कि सुप्रीम कोर्ट ने ममता बनर्जी सरकार और राज्य के पुलिस प्रशासन को सीधे कटघरे में खड़ा कर दिया है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि मैं जो बातें आपको बताने वाला हूं, वो आपके रूह को झकझोर कर रख देंगी। ये वीडियो सिर्फ kolkata में हुई इस घटना का जिक्र नहीं करेगा, बल्कि उन रहस्यों को भी खोलेगा जो अब तक पर्दे के पीछे थे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आते ही ममता सरकार और पुलिस प्रशासन की नींद उड़ गई है। जज साहब ने ऐसी फटकार लगाई है कि ममता दीदी और उनकी सरकार को सकते में डाल दिया है। जज ने साफ-साफ कहा कि यह घटना केवल एक अपराध नहीं है, बल्कि कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ाने का मामला है। उन्होंने पुलिस प्रशासन और राज्य सरकार को ऐसे कड़े शब्दों में फटकार लगाई है जो शायद पहले कभी नहीं देखी गई होगी। उन्होंने कहा, एक राज्य की जिम्मेदारी होती है कि वह अपने नागरिकों की सुरक्षा करे, लेकिन ममता सरकार इस जिम्मेदारी में पूरी तरह विफल रही है। अब सवाल उठता है कि ममता दीदी और उनकी सरकार इस तूफान का सामना कैसे करेगी? क्या अब ममता दीदी को अपनी कुर्सी बचाने के लिए कुछ बड़ा कदम उठाना होगा? सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ममता बनर्जी और राज्य की सीबीआई पर भी भारी दबाव है। जज ने साफ कर दिया है कि इस मामले की जांच में कोई भी कोताही नहीं बरती जाएगी और दोषियों को सख्त से सख्त सजा दी जाएगी, चाहे वे कितने ही ताकतवर क्यों न हों। अब देखना ये होगा कि सीबीआई कैसे इस मामले की तह तक पहुंचती है और दोषियों को कानून के शिकंजे में लाती है। ये मामला सिर्फ एक अपराध नहीं है, बल्कि एक बेटी के सपनों की हत्या का मामला है। यह उस बेटी का मामला है जिसने अपनी जिंदगी देश की सेवा में समर्पित करने का फैसला किया था, लेकिन ममता सरकार इस बेटी की सुरक्षा करने में असफल रही। जज ने कहा, ये सिर्फ एक हत्या नहीं है, बल्कि सिस्टम की विफलता का प्रतीक है। यह ममता दीदी की सरकार के ऊपर एक गंभीर धब्बा है। ममता बनर्जी का बयान कि लोग अब पूजा में लौट जाएं, जैसे आग में घी डालने का काम कर गया। पीड़िता के माता-पिता ने इस बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया दी और कहा कि हमने अपनी बेटी खो दी है, हमें त्योहारों से कोई मतलब नहीं है। यह बयान ममता दीदी की असंवेदनशीलता को दर्शाता है और ये भी दिखाता है कि शायद वह इस मामले को गंभीरता से नहीं ले रही हैं।
पीड़िता के पिता का दर्द हर माता पिता के दिल को चीर कर रख देगा। उन्होंने कहा कि जब पुलिस ने यह कहा कि अब सब खत्म हो गया है तो उनका दिल टूट गया। वे कहते हैं कि यह सिर्फ एक व्यक्ति का काम नहीं था, इसमें कई लोग शामिल थे। उन्होंने ममता बनर्जी सरकार पर गंभीर आरोप लगाए और कहा कि सरकार ने इस मामले को सही तरीके से नहीं संभाला। अब यह मामला सिर्फ kolkata का नहीं रहा, बल्कि पूरे देश में ममता सरकार के खिलाफ गुस्सा फैल चुका है। सोशल मीडिया पर विरोध की लहर दौड़ रही है। डॉक्टर समुदाय ने भी साफ कर दिया है कि वे तब तक काम पर नहीं लौटेंगे जब तक कि डॉक्टर बिटिया को न्याय नहीं मिल जाता। यह मामला अब ममता बनर्जी के राजनीतिक करियर पर भी भारी पड़ सकता है। विपक्ष ने ममता बनर्जी को चारों ओर से घेर लिया है। हर मंच पर ममता सरकार की असफलताओं को उजागर किया जा रहा है। आने वाले चुनावों में यह मामला ममता दीदी के लिए एक बड़ी चुनौती बन सकता है। अब सवाल ये है कि ममता दीदी कैसे इस स्थिति से बाहर निकलेंगी? क्या वह इस मामले में कड़े कदम उठाकर अपनी सरकार की साख बचा पाएंगी या यह मामला उनके राजनीतिक करियर का अंत साबित होगा? दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम में एक और बड़ा खुलासा हुआ है। अंदरूनी सूत्रों का कहना है कि सरकार के कुछ उच्च पदस्थ अधिकारी इस मामले को दबाने की कोशिश कर रहे थे। यह बात सामने नहीं आ रही थी क्योंकि ममता सरकार पर से जनता का विश्वास टूटने का डर था। लेकिन अब जब सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में कड़ी कार्रवाई की है तो यह साफ हो गया है कि सरकार जितना भी इस सच्चाई को छुपाने की कोशिश करे, सच्चाई सामने आएगी। अगर आप भी इस पीड़िता के माता-पिता के साथ हैं और डॉक्टर बिटिया को न्याय दिलाने की मांग करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में लिखें we want justice for doctor Bitiya, ताकि ये संदेश उन सभी तक पहुंचे जो दोषियों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, यह मामला केवल एक अपराध का नहीं है, बल्कि हमारे समाज और सिस्टम की कमियों को उजागर करता है। यह वीडियो सिर्फ एक खबर नहीं है, बल्कि न्याय की उस लड़ाई का हिस्सा है जिसे हमें मिलकर लड़ना होगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।